जय श्री श्याम। सभी श्याम प्रेमियों को कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ मेरे बांके बिहारी जी की कृपा से आप सभी कुशल होंगे। आज मैं आपके सामने लेकर आई हूँ तुलसी मंजरी से संबंधित कुछ उपाय। जैसे कि मेरे पास ये तुलसी मंजरी है, तो इसके क्या उपाय हैं तो वो आज आपको मैं बताने जा रही हूँ। क्योंकि तुलसी के ऊपर जब तुलसी मंजरी लगती है तो उसको उतारना बहुत ज़रूरी होता है। सबसे पहले बात करते हैं तुलसी मंजरी को कैसे उतारना चाहिए। तो तुलसी मंजरी को कभी भी हमें कैंची से काट के नहीं उतारना है, नाखून से भी तोड़ के नहीं उतारना है, उसको धीरे से बस तोड़ लेना है। नाखून नहीं लगाना, कैंची नहीं लगानी, क्योंकि वो माता है, उनके साथ में ऐसे नहीं करना है। फिर बात आती है कि अब हमने उतार ली तो क्या कुछ लोग क्या करते हैं कि उस मंजरी को उसी बगीचे में फेंक देते हैं, उसी बगीचे में तुलसी की क्यारी में ही डाल देते हैं। नहीं, हमें उसको ऐसे व्यर्थ नहीं करना है। वो तो बहुत काम की चीज़ है, बहुत उपयोगी है, उसके तो बहुत अचूक उपाय हैं। तो वो अचूक उपाय कौन-कौन से हैं आपको बताने जा रही हूँ। कॉपी पेन लेके बैठिएगा, क्योंकि ये सारे आप नोट कर लेंगे तो आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। सबसे पहला उपाय है कि एक तांबे का कलश लीजिए। देखिए, सबसे पहला उपाय मैं आपको बता रही हूँ, आपको एक तांबे का पात्र लेना है और उसमें डाल देनी है तुलसी मंजरी। एक ऐसी तुलसी मंजरी जिसमें कि तुलसी पत्र नहीं लगा हो, बस आपको ये ध्यान रखना है। और आप ये तुलसी मंजरी फ्रिज में इकट्ठी कर लीजिए, जब तोड़ते हैं तुलसी से उतारते हैं तब। और प्रतिदिन शिव भगवान पर, भगवान भोलेनाथ के जब मंदिर जाएं, तुलसी मंजरी वाला जल आप भगवान को अर्पित कीजिए। आपके जीवन की सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी। आपके जीवन में जो भी कष्ट होंगे धन से संबंधित, वो सारे दूर हो जाएंगे। अब बता रही हूँ तो आपको दूसरा उपाय। तो करना क्या है, आपको तांबे के पात्र में जल लेना है या आप स्टील के लोटे में, गिलास में भी जल ले सकते हैं, और उसमें तुलसी मंजरी डालनी है। अब उससे अपने पूरे घर में छिड़काव करना है, ऐसे करके पूरे घर में हमें लेके इसको जल को छिड़कना है। इससे हमारे घर में जो निगेटिव एनर्जी होती है वो बाहर निकलती है और हमारे घर से दरिद्रता बाहर जाती है और स्थायी लक्ष्मी का वास होता है, शुभ लक्ष्मी का वास होता है हमारे यहाँ पर। तो इस कार्य को अवश्य करिएगा, आप प्रतिदिन करना चाहिए सबको। इस घर, अपने घर में बस बाथरूम में हमें ये इसका प्रयोग नहीं करना है, बाथरूम को छोड़ देना है, बाकी हमें सभी जगह पर इसका छिड़काव करना है। फिर है तीसरा उपाय। जैसे मैंने दो उपाय बताए, एक सिर्फ भगवान पर चढ़ाने के लिए, दूसरा पूरे घर में हमें छिड़काव करना है। अब तीसरा उपाय है कि ये तुलसी मंजरी जो तुलसी पत्ते के साथ होती है, इसको हमें शालिग्राम पर भगवान पर चढ़ाना है। शालिग्राम भगवान पर केवल मंजरी नहीं चढ़ाते, पत्ते लगे हुए तुलसी दल चढ़ाते हैं। तो तुलसी दल को जब हम शालिग्राम भगवान पर चढ़ाते हैं तो हमें वैकुंठ की प्राप्ति होती है, मोक्ष की प्राप्ति होती है, भगवान कृष्ण की, राधा कृष्ण की हमको कृपा प्राप्त होती है, हमें उनका प्रेम प्राप्त होता है। इससे अधिक हमें क्या चाहिए।
अब मैं बता रही हूँ चौथा उपाय। तो वो चौथा उपाय क्या है, हमें एक लाल कपड़ा लेना है। आपको दिखाती हूँ एक मिनट। हमें एक लाल कपड़ा लेना है। देखिए एक लाल कपड़ा लिया, उसमें मैंने तुलसी पत्र रख लीजिए। ये तुलसी मंजरी है, ये रख ली इसमें, जैसे कि ये मैंने तुलसी मंजरी ली और इस लाल कपड़े में रख ली। अब इसकी मैं पोटली बना लूँगी। एक पोटली बनाई और इस पोटली को बन लेकर हमें चुपचाप, ये एक टोटका है, इसको चुपचाप हमें फिर अपने घर के एक कोने में ऐसी जगह बांध देना है जहाँ पर किसी की नज़र ना पड़े। घर के लोगों की नज़र पड़ रही है तो कोई बात नहीं है, लेकिन घर के बाहर के आने वालों की नज़र नहीं पड़नी चाहिए। इससे क्या होगा, आपके घर में स्थायी लक्ष्मी का वास होगा, आपके घर की सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी। जो धन टिकता नहीं है, आप पर कर्जा चढ़ा हुआ है, जॉब नहीं लग रही है, व्यापार नहीं चल रहा है, तो वो सारे कार्य आपके बनने लगेंगे। तो देखा तुलसी मंजरी का कितना उपयोग है, जिसको कि हम व्यर्थ समझकर बस उतार तो देते हैं कि हमारा पौधा ना सूखे और उसको बगीचे में ही डाल देते हैं। नहीं, उसके तो बहुत अच्छे अच्छे उपाय हैं, बहुत अचूक चमत्कारी उपाय हैं, जिनको आप करेंगे तो आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। तो ये था तीसरा उपाय। पहला, हमें शिव भगवान पर जल चढ़ाना है। दूसरा, हमें पूरे घर में छिड़काव करना है। तीसरा, हमें लाल कपड़े में बांधकर अपने घर के एक कोने में टांग देना है। अब चौथा उपाय बता रही हूँ, हमें क्या करना है कि हमें हर शुक्रवार को तुलसी मंजरी लेकर माता लक्ष्मी को अर्पित करनी है। आपके घर में तो माता लक्ष्मी की तस्वीर हो, माता लक्ष्मी की मूर्ति हो, क्योंकि अधिकतर सभी के यहाँ पर गणेश लक्ष्मी जी होते हैं। तो लक्ष्मी गणेश जी आपके यहाँ हैं तो अच्छी बात है, नहीं है तो तस्वीर है, नहीं तो फिर आप मंदिर में जाकर हर शुक्रवार को एक मंजरी माता लक्ष्मी को एक मंजरी तो अर्पित करनी ही है, ज़्यादा करें तो अच्छी बात है, उनको अर्पित करनी है। जब आप ये चढ़ाएंगे तो माता लक्ष्मी की वो कृपा प्राप्त होगी, शायद मुझे वो शब्दों में मैं आपसे वर्णित ही नहीं कर सकती। आप ग्रंथों को पढ़ेंगे ना तब आपको पता लगेगा कि उसका वो चमत्कारिक उपाय है कि माता लक्ष्मी दरिद्रता को दूर कर देंगी और आपके घर में हमेशा के लिए निवास करेंगी। कभी कोई परेशानी आपके जीवन में आएगी ही नहीं, धन को लेकर तो कभी नहीं आएगी। तो ये उपाय बहुत कारगर है, बस कितना छोटा सा और बिल्कुल मुफ्त का उपाय जिसको हम बोलेंगे, जिसमें कुछ भी पैसे का खर्चा नहीं हो रहा है। तो बस एक मंजरी तो हमें लक्ष्मी माता को अर्पित करनी है। अब बता रही हूँ मैं आखिरी और पांचवा उपाय। करना क्या है, जो बहन बेटियां प्रेग्नेंट नहीं हैं, शादी को बहुत साल हो गए, बच्चा नहीं है उनके, संतान का सुख प्राप्त नहीं हुआ है, बहुत परेशान रहती हैं संतान के लिए, बहुत इलाज करवा लिया। उनको क्या करना है, ये तुलसी मंजरी जब पक जाती है ना, काले रंग की पड़ जाती है, तो इसमें दाने के रूप में निकलते हैं, काले काले दाने निकलते हैं ना तुलसी के। जब आप ऐसे ऐसे करके उसको झड़ाएंगे तो उसमें से काले दाने निकलते हैं। उन काले दानों को 10-12 दाने पर डे खाली पेट आपको ग्रहण करने हैं पानी के साथ, उसको निगल लेना है, चबाना नहीं है, उसको निगल लेना है, स्वेलो करना है पानी के साथ। खाली पेट होना चाहिए, कम से कम 21 दिन, 21 दिन आपको ये उपाय करना है। और ये तुलसी मंजरी लेने के बाद आपको 1 घंटे तक फिर कुछ भी लेना नहीं है। और ये उपाय तो आप सुबह बिना स्नान किए कर सकते हैं, लेकिन स्नान करने के बाद फिर आपको 21 दिन तक ये उपाय जब तक कर रहे हो तब तक विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करना है, जिसके करने से आपको संतान सुख की प्राप्ति होगी, आपकी खाली झोली भर जाएगी और आपके जीवन में सुख ही सुख होगा। आप जो चाहते हैं आपकी संतान भी ओजस्वी होगी, क्योंकि इस भगवान कृष्ण की कृपा से प्राप्त होगी। तो आप देखेंगे वो ज्ञानवान है, दानी है और उसका यश फैलेगा चारों तरफ। तो कौन नहीं चाहता ऐसी संतान। तो मैंने जितने भी उपाय बताए हैं आप दोबारा से वीडियो देखकर नोट कर लीजिएगा। और मेरी वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल पर बने रहिएगा। और जो लोग परेशान हों उनके साथ शेयर भी।